Hello everyone, welcome to abhipedia. My name is Ankur Panwar और आज हम बात करने वाले हैं करंट अफेयर अगस्त मंथ के कुछ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स। हमारा ऑलरेडी एक लेक्चर जो है आपने प्रीवियसली देखा होगा, वो हमारे यूट्यूब चैनल पे अवेलेबल है। उसके अंदर हमने first half of the August जो मंथ है उसके current affairs, important current affairs जो हैं वो करवाए हैं। Now this is the second part of that lecture. इसके अंदर हम जो सेकंड हाफ है अगस्त का उसका करवाएंगे। uh, जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि आप लोगों का एग्ज़ाम बहुत नज़दीक आ गया है, तो उस एग्ज़ाम को ध्यान में रखते हुए ये जो लेक्चर्स हैं आपको प्रोवाइड किए जा रहे हैं। और ये वो करंट अफेयर्स हैं, ध्यान दीजिएगा, ये वो करंट अफेयर्स हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स हैं। Uh, मेरे ख्याल से अगर, uh, अगर, अगर आपको इस जो अगस्त मंथ है, क्योंकि देखिए ऐसा है कि एसएससी आपको करंट अफेयर डालेगा तो मोस्ट प्रोबेबली कि अगस्त से भी आपको करंट अफेयर्स आएंगे, ठीक है। तो हम क्या कोशिश करेंगे, अगस्त उसके बाद हम बाकी के सभी मंथ्स भी कंप्लीट कर देंगे, कोशिश करेंगे आपके एग्जाम से पहले कंप्लीट कर देंगे। सो ये अगस्त मंथ के अंदर भी वो वाले करंट अफेयर्स हैं जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो आप इस चीज़ को ध्यान से देखिएगा और जो फैक्ट्स या फिर जो चीज़ें मैं बताऊंगा उन पे स्पेशली फोकस कीजिएगा, क्योंकि वहीं से क्वेश्चन आने के चांसेस ज़्यादा बनते हैं, ठीक है। So let's start our lecture. So सबसे पहले अगर बात करें, uh, अगर आप SSC CGL की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो this is our WhatsApp group. इसका जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल होगा, आप वहां पर जाकर चेकआउट कर सकते हैं। uh, इस Whatsapp Group के अंदर आपको आप ही की तरह जो और लोग CGL की या CHSL उन एग्जाम SSC के एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं वो लोग आपको मिल जाएंगे, वो कैंडिडेट्स आपको मिल जाएंगे। तो आप इजीली वहाँ पे क्या है उस ग्रुप में कांटेक्ट कर सकते हो। The second thing is ये हमारा कोर्स है, you can purchase this course. अब इसके अंदर खास बात क्या है ना कि ये जो कोर्स है आपको फोर ट्रिपल नाइन के अंदर अवेलेबल है। And the most important thing about this course is the test series part and the current affairs और PDFs. ये सो वो ये वो सारी चीज़ें हैं जो आपको एग्जाम में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी। आप लोग जानते होंगे कि टेस्ट सीरीज कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। And the second thing is the current affairs part, वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद आपको PDFs अवेलेबल होगी और साथ में वीडियो लेक्चर्स भी अवेलेबल हैं, ठीक है। तो आप इसका इसका भी जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। मूव करते हैं हम आपसे सबसे पहले करंट अफेयर के ऊपर जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। The thing is NGT imposes 1000 crore fine on the Punjab government. NGT है आपका नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल। इसने क्या किया है, पंजाब सरकार के ऊपर एक हज़ार करोड़ का जो फाइन है वो इम्पोज किए हैं। एंड the reason is कि क्यों इम्पोज किया है, क्योंकि पंजाब सरकार के ऊपर लगभग 5.38 मिलियन टन्स जो गार्बेज है या फिर जो कूड़ा है उसको सेग्रीगेट नहीं कर पाई है पंजाब सरकार। देखिए होता क्या है ना, मैं आपको थोड़ा सा एनजीटी के बारे में बता देता हूँ।
ये जो नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल है ये इस्टेब्लिश हुआ था आपका 18 अक्टूबर 2010 को, और ये किसके अंदर इस्टेब्लिश हुआ था? ये आपका नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल एक्ट जो था वो 2010 के अंदर आया था और उसमें फिर ये एनजीटी नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल को आपका इस्टेब्लिश किया गया। And the purpose of the NGT वो क्या है कि क्यों इसको इस्टेब्लिश किया गया था? एनजीटी का पर्पस यही है, जैसे कि आप यहाँ पे नाम से भी समझ पा रहे होंगे कि नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल मतलब कि पूरे देश के ऊपर इसकी जो है वो जुरिडिक्शन है। उसके बाद ग्रीन ट्रिब्यूनल मतलब ये आपका इन्वायरमेंट से रिलेटेड है, ठीक है। तो इन्वायरमेंट में किसी भी तरह का, फॉर एग्जांपल अगर गवर्नमेंट कोई भी एक रोड या फिर रेलवे लाइन बिछाती हैं तो उसमें क्या करना पड़ता है, बेशक वो गवर्नमेंट कर रही हो लेकिन उसमें भी गवर्नमेंट को क्या करना पड़ता है, किसी भी स्टेट गवर्नमेंट को, सेंट्रल गवर्नमेंट को एनजीटी से अप्रूवल लेना पड़ता है। And that is the good thing, क्योंकि गवर्नमेंट रोड या फिर रेलवे लाइन कहीं पर भी बिछाएगी तो उसमें क्या होगा कि उस रास्ते में अगर बहुत सारे पेड़ आ रहे होंगे या फिर इन्वायरमेंट को किसी भी तरह से उस प्रोजेक्ट से खतरा होगा तो उसके लिए एनजीटी से अप्रूवल लेना पड़ता है। The first thing is this. And the second thing is कि जैसे कि यहाँ पर जो आपका करंट अफेयर है वो कह रहा है कि पंजाब सरकार को 1000 करोड़ का जो फाइन है वो देना पड़ेगा। वो इसलिए क्योंकि पंजाब सरकार जो कूड़ा है, जो पंजाब स्टेट के अंदर पूरा कूड़ा इकट्ठा हो रहा है उसको सेग्रीगेट नहीं कर पा रही है, डिस्पोज नहीं कर पा रही है, जो कि एनजीटी की गाइडलाइंस के अगेंस्ट है। एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 के अंदर भी एनजीटी को ये पावर दी गई है कि वो किसी भी स्टेट गवर्नमेंट के ऊपर फाइन इंपोज कर सकती है इन केस अगर वो एनजीटी की गाइडलाइंस को फॉलो नहीं करते हैं। तो इसलिए पंजाब सरकार के ऊपर ये जो फाइन है इंपोज किया गया है। अब ये सरकार को जो फाइन है वो पे करना पड़ेगा। इसी चीज़ के ऊपर एक और चीज़ मैं आपको बताता हूँ कि देखिए आपका जो मध्य प्रदेश है वहाँ पे जो भोपाल है वहाँ पर आपका क्या है कि देखिए सेग्रीगेशन जो होता है ना कूड़े का वो कई कई तरह से होता है। सेग्रीगेशन इन द सेंस जैसे कि आपने कई सिटीज़ में या फिर कई जगह पे देखा होगा कि हम सेग्रीगेट कैसे करते हैं कि गीला कूड़ा होता है, सूखा कचरा होता है, गीला कचरा होता है या फिर हैजार्डस कचरा होता है। तो इस तरह से सेग्रीगेट मतलब अलग अलग किया जाता है और उस अलग अलग करने का फ़ायदा ये होता है कि उसे आप इजीली डिस्पोज कर सकते हो या फिर अगर वो चीज़ यूटिलाइज भी हो सकती है, रीयूज़ हो सकती है तो उसे कर सकते हो। बट अगर सारा कूड़ा एक जगह इकट्ठा होगा, उसके अंदर हर तरह का कूड़ा अवेलेबल हो, होगा उस जगह पे, तो आप उसको सेग्रीगेशन नहीं कर पाएंगे, पहली बात तो। और दूसरी चीज़, उस कूड़े को आपको या तो जलाना पड़ेगा या कुछ इस तरह से डिस्पोज करना पड़ेगा जो इन्वायरमेंट के इन्वायरमेंट में अच्छी तरह से वो चीज़ नहीं होगी, क्योंकि उससे पोल्यूशन क्रिएट होगा ऑब्वियसली, ठीक है, चाहे वाटर पोल्यूशन हो, सॉइल पोल्यूशन हो या फिर आपका एयर पोल्यूशन हो, वो हो सकता है। तो इसलिए एनजीटी को ये पावर मिली है। आप याद रखेंगे कि एनजीटी आपका इसका जो ऑफिस है वो दिल्ली में है। ये आपका किस तरह से इस्टेब्लिश हुआ था? एनजीटी ग्रीन ट्रिब्यूनल एक्ट 2010 के अंदर इस्टेब्लिश हुआ था। और इसको पावर कहाँ से मिलती है? इसको मिलती है पावर एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 के थ्रू, ठीक है, कि स्टेट गवर्नमेंट्स पे ये फाइन इंपोज कर सकती है।
तो ये आपका सबसे पहला इंपॉर्टेंट था। क्वेश्चन किस तरह से आएगा? The question आ सकता है आपका, recently National Green Tribunal has impose the one thousand fine, कौन सी गवर्नमेंट पे, ऑन विच स्टेट गवर्नमेंट? तो आपका राइट आंसर होगा पंजाब गवर्नमेंट, आप ये याद रखेंगे, ठीक है। या तो इस तरह भी पूछा जा सकता है या फिर आपका दूसरी तरह से पूछ लिया जाएगा कि एनजीटी को जो है एस्टेब्लिशमेंट कब हुई थी, 2010 में हुई थी, कौन से आपके उसके एक्ट के थ्रू हुई थी, तो 2010 का जो नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल एक्ट था, ईयर इंपॉर्टेंट है ना, that's why, तो उससे हुई थी, आप ये याद रखेंगे। सेकेंड थिंग आपकी यहाँ पर देखिए, नासा आपका नेशनल एरोनॉटिक्स स्पेस आपका ये एसोसिएशन जो है, ये आपकी यूएस की ऑर्गेनाइजेशन है। इसका काम क्या होता है, जिस तरह से हमारी इंडिया की क्या है इसरो है ना, सेम उसी तरह से नासा की है, नासा है ये यूएस की है। तो हुआ क्या कि नासा ने अपना एक जो मिशन था वो भेजा था, ठीक है, और वो भेजा था मार्स के ऊपर। मार्स हमारा प्लेनेट है, ठीक है, जो प्लैनेट्स की कैटेगरी है, जैसे कि आपका मरकरी हो गया, वीनस हो गया, इस तरह से अर्थ, मार्स, तो मार्स के ऊपर ये भेजा था और इसका नाम था प्रिजर्वेंस, ठीक है। तो ये एक मिशन था, इसके अंदर क्या था कि मार्स के ऊपर नासा का जो एक रोवर है, मतलब जैसे मान लीजिए हमने चंद्रयान भेजा था तो हमने उस पर बात की थी कि चंद्रयान के अंदर आपका क्या था, एक लैंडर था, एक रोवर था। रोवर क्या होता है, रोवर बेसिकली एक चार टायरों वाला एक, आप उसको कह के चलिए कि रोबोट टाइप होता है या फिर एक गाड़ी टाइप होती है जिसमें चार टायर लगे होते हैं। बेसिकली उसका पर्पस ये होता है कि वो मूव कर सके उस सरफेस पे जहाँ पे उसको छोड़ा है वहाँ पे मूव कर सके। तो टायर होंगे तो वो मूव कर पाएगा, तो उसी को रोवर बोलते हैं। वो गाड़ी जैसी या फिर एक ट्रेलर जैसा, उसी को आपका रोवर कहा जाता है। तो ये प्रिजर्वेंस रोवर जो था ये नासा ने भेजा था, मिशन जो था ये भेजा था। अब इस मिशन में खास बात क्या है ना कि अभी ये आपका क्यों इंपॉर्टेंट आ रहा है, क्योंकि इसमें जो वो रोवर है, जो वो चीज़ है, जो चार टायरों वाली रोवर है, वो क्या कर रही है कि वो एक जेजारो क्रेटर है, ये नाम बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है, आप ये नाम याद रखेंगे, जेजारो क्रेटर, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर उसको क्लाइंब करके ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है ये रोवर। मैं आपको कंप्लीटली समझाता हूँ कि इसमें एक्चुअली में बात क्या हो रही है। देखिए ये जो आपका मिशन है इसमें क्या था कि मार्स आपका प्लेनेट है, उसके ऊपर जाना था, ठीक है, वहाँ पे चला गया। उसके बाद वो रोवर था, उसने क्या करना था, एक क्रेटर है। अब एक्चुअली में क्रेटर क्या होता है, देखिए जब हमारे आ, कई बार क्या होता है ना कि बहुत सारे एस्ट्रॉइड्स होते हैं। एस्ट्रॉइड वो जिसको आप कहते हैं टूटता हुआ तारा, ठीक है, मेट्योर, मेट्रॉइड्स, एस्ट्रॉइड्स, वो जो होते हैं अर्थ की एटमॉस्फेयर के अंदर आते हैं, और जब अंदर आते हैं तो वो जिस जगह पर गिरेंगे, पहले तो वो जलते हुए आते हैं एटमॉस्फेयर के अंदर क्योंकि टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है। उसके बाद वो ज़मीन पे जब लैंड करते हैं, टकराते हैं, तो वहाँ पे बहुत बड़ा छेद कर देते हैं, या फिर बहुत बड़ा गड्ढा जो है उसे कर देते हैं।
तो उस गड्ढे में क्या होता है, over the period of time उसके उसमें आपका पानी डिपॉजिट हो सकता है, क्योंकि बारिश होती है अर्थ के ऊपर, तो वो पानी जो है उस जगह पे इकट्ठा हो जाएगा। फर्स्ट थिंग ये। और सेकंड थिंग क्या है आपका, जो वोल्केन वोल्केनो होते हैं, मतलब ज्वालामुखी जो होते हैं ना, जब उनकी इरप्शन होती है, जैसे कि मान लीजिए आपका ज्वालामुखी है, जब इसकी इरप्शन होगी तो क्या होगा, यहाँ से बहुत सारा जो लावा है वो बाहर निकलेगा, ठीक है। लेकिन होगा क्या कि ज़रूरी नहीं है कि ये वोल्केनो हमेशा ही इरप्ट करता रहेगा, ठीक है। साल में एक बार हो गया या फिर पाँच छः साल में, दस साल में एक बार हो गया। उसके बाद क्या होता है, जब इरप्शन खत्म होगी तो ये वाला जो यहाँ से इरप्शन हो रही थी ना, ये वाला पार्ट सॉलिड हो जाता है, सॉलिड हो जाता है और पत्थर बन जाता है, क्योंकि लावा बेसिकली क्या है, वो मेल्टिंग रॉक्स ही है, पत्थर ही हैं जो पिघल चुके हैं, ठीक है। तो वो जो लावा निकल के, मतलब निकल इरप्शन हो गई, खत्म हो गया, उसके बाद ये वाला जो ओपनिंग थी ना वोल्केनो की, ज्वालामुखी की, वो सॉलिड हो जाती है और वहाँ पर भी एक जो गड्ढा टाइप है बन जाता है, तो उसे भी आप एज ए क्रेटर के रूप में देख सकते हो। तो ये दो चीज़ें, ऐसा मतलब कि अगर क्रेटर की बात करें तो एक ऐसा डिप्रेशन जो कि सरफेस पे है उसको हम क्रेटर कहेंगे। तो ऐसा ही एक डिप्रेशन जो है या फिर वो गड्ढा जो है वो मार्स में है और उसका नाम है जिजेरो क्रेटर। अब इस क्रेटर की खास बात क्या है ना कि पहले जो रोवर था ये परसेवरेंस रोवर, ये इसके नीचे वाले हिस्से में, मतलब यहाँ पे वोल्केनो या फिर जो भी ये गड्ढा था उसके लोअर पार्ट में सोइल्स के या फिर स्टोन्स के उनको इकट्ठा कर रहा था, सैंपल्स ले रहा था। अब ये क्या करेगा रोवर कि यहाँ से ऊपर चढ़ना स्टार्ट कर रहा है और हाइट पे जा रहा है, ठीक है। तो वहाँ पर जो ये ऊपर जाकर जो इसको क्रेटर मिलेगा उसका नाम जजेरो क्रेटर है और वहाँ पर जाकर ये सैंपल्स इकट्ठा करेगा। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट दो तीन चीज़ें क्या याद रखेंगे, ये टर्म जो है ये आपसे पूछी जा सकती है, ठीक है। पहली चीज़ तो ये आपके टर्म जजेरो क्रेटर के बारे में पूछा जा सकता है कि ये कहाँ पर है, तो आपको याद रखना है ये अर्थ पे नहीं है, ये मार्स पे है, पहली चीज़ तो ये। द सेकंड थिंग आप याद रखेंगे कि जो रोवर है या फिर नासा का जो मिशन है परसेवरेंस, वो आपका कहाँ किससे रिलेट करता है, वो आपका मार्स प्लेनेट से रिलेट करता है, तो वो चीज़ आप याद रखेंगे, ठीक है। नासा की जो फॉर्मेशन है वो 1957 में आ, आपका क्या हुआ था कि रशिया ने अपना स्पेस ऑर्गेनाइजेशन उसकी फॉर्मेशन की थी और अपने मिशन भेजने स्टार्ट कर दिए थे। तो उसके बाद ही नासा, जो नासा की है उसकी स्टैब्लिशमेंट भी हुई थी। इसका जो हेड ऑफिस है वो वॉशिंगटन में आपको देखने को मिलेगा। ओके, दो तीन चीज़ें हैं आप याद रखेंगे। नेक्स्ट करंट अफेयर आपका हिमाचल सरकार के ऊपर है। हिमाचल गवर्नमेंट टू एलोकेट 53 ये आपका करोड़ का जो पैसा है ये दिया जाएगा, किसे दिया जाएगा? मुख्यमंत्री सुख शिक्षा, ये आपकी एक योजना है जो हिमाचल गवर्नमेंट ने लॉन्च किया, उसके अंदर दिया जाएगा। ये हमारे जो हिमाचल प्रदेश हैं उसके चीफ मिनिस्टर है सुखविंदर सिंह सुक्खू, तो इनके द्वारा ये स्कीम जो है लॉन्च की गई है, जिसके अंदर मुख्यमंत्री सुख शिक्षा जो योजना है इसके अंदर 53 करोड़ जो है एलोकेट किए जाएंगे। अब देखिए क्वेश्चन निकल के आएगा पहला कि ये जो सिंपली आपको योजना का नाम मेंशन कर दिया जाएगा और कि ये कौन से स्टेट ने इम्प्लीमेंट किया है या फिर इंट्रोड्यूस की है, तो हिमाचल सरकार, हिमाचल का आप नाम याद रखेंगे। अब द सेकंड थिंग इज कि इसके अंदर है क्या, ठीक है। तो इसके अंदर क्या है कि हिमाचल स्टेट के अंदर कोई भी जो डिप्रेस्ड या फिर ऐसी वुमेन्स है, या तो वो विडो है, ठीक है, या तो किसी तरह से डिसेबिलिटी है, मतलब किसी तरह से फिजिकली फिट नहीं है, या फिर किसी भी तरह से उनका क्या हो चुका है, डाइवोर्स हो चुका है, तो उस केस में उन महिलाओं को ध्यान रखिएगा, उन महिलाओं को ये हर मंथली हज़ार हज़ार रुपए जो है वो प्रोवाइड किए जाएंगे, ठीक है। अलग अलग स्टेट में अलग अलग तरह की इस तरह की योजनाएं होते हैं, बट ये रिसेंटली हिमाचल ने लॉन्च किया तो करंट अफेयर में बनती है। तो हज़ार हज़ार रुपये जो हैं वो वुमेन्स को दिए जाएंगे। And the second thing is कि एक तो वुमेन्स कवर होगी, डाइवोर्स्ड होगी या फिर आपकी विडो होगी या फिर डिसेबल्ड वुमेन्स होगी। द सेकंड थिंग इज कि ऐसे कोई आ, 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 बच्चे या फिर ऐसे कोई लड़का लड़की जिनके माँ बाप डिसेबल्ड हैं, ठीक है, क्योंकि हमने पहले उसमें कवर कर लिया ना कि औरतें हैं। द सेकंड सेकंड पार्ट में क्या है, सेकंड चीज़ क्या है कि अगर कोई ऐसे माँ बाप जो कि खुद डिसेबल्ड है और उनके बच्चे हैं, तो उस केस में भी जो है ये बच्चों को जो है ये पैसा प्रोवाइड किया जाएगा, ठीक है। उसमें भी आपका वन थाउजेंड रहेगा और डिपेंड करता है कि अगर वो जो चिल्ड्रंस बच्चे हैं जो वो अगर पोस्ट ग्रेजुएट कर रहे हैं, मास्टर्स कर रहे हैं, कोई कोर्स कर रहे हैं, तो उसके हिसाब से जो पैसा है वो थोड़ा बहुत बढ़ाया जा सकता है, ठीक है। आपको याद रखना है योजना किन के लिए है, वुमेन्स के लिए है। विडोड हो गया मतलब कि जिनका तलाक हो चुका है या फिर जो आपकी जिनके पति मर चुके हैं, ठीक है, डाइवोर्स हो चुका है या पति मर चुके हैं उस केस में, या फिर डिसेबल्ड वुमेन्स हैं, उनको ये स्टाइपेंड या फिर इस योजना के अंदर एक हज़ार रुपये पर मंथ जो है वो प्रोवाइड किया जाएगा। आई होप यहाँ पे आपको चीज़ें क्लियर हो गई होगी। ध्यान रखिएगा ये इंपॉर्टेंट है, तो ये वो वाले करंट अफेयर हैं जो आपको uh, सबसे ज़्यादा जो एग्जाम में पूछे जाने के चांसेस बनते हैं। नेक्स्ट करंट अफेयर हमारा बनता है RBI announces future launch of united unified lending interface ULI, ठीक है। ये स्कीम है आरबीआई ने लॉन्च की है। आरबीआई क्या है, हमारा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, ये हमारा सेंट्रल बैंक है। हर कंट्री का अपना एक सेंट्रल बैंक होता है, उसी तरह से हमारा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो सेंट्रल बैंक है। तो ये आपकी जो स्कीम है वो लॉन्च की गई है। अब इस स्कीम के अंदर क्या है, देखिए होता क्या है ना कि जब भी हम कभी लोन लेने के लिए बैंक में जाते हैं तो आपने नोटिस किया होगा कि जो लोन जब दिया जाता है तो बैंक बहुत सारी फॉर्मेलिटीज़ पूरी करवाता है और वो फॉर्मेलिटीज़ के अंदर कई बार काफ़ी ज़्यादा टाइम भी लग जाता है, महीना, डेढ़ महीना, दो महीने का टाइम भी लगता है। अलग अलग बैंक जो है उनके अलग अलग फॉर्मेलिटीज़ हैं, ठीक है। तो अभी आरबीआई ने क्या किया है, ये जो यूएलआई स्कीम है, पहली चीज़ तो आप याद रखेंगे, यूएलआई स्कीम जो है ये उन लोगों के लिए है जो कि marginal section of the society में आते हैं, ठीक है, रूरल एरियाज में आते हैं, जहाँ पे लोगों को बहुत ज़्यादा नहीं पता है कि किस तरह से लोन लिया जाता है या फिर बैंकिंग की बैंकिंग सिस्टम की नॉलेज बहुत ज़्यादा नहीं है, उनके लिए आरबीआई ने ये जो स्कीम है ये अनाउंस की है। अब इसमें होगा क्या, सेम उसी तरह से देखिए, जैसे कि मान लीजिए आपने लोन लेना है तो आपका क्या होगा कि आप बैंक के पास जाएंगे, बैंक आपकी लोन एप्लीकेशन को एक्सेप्ट करेगा, उसके बाद आपके डॉक्यूमेंट्स लेगा और फिर चेक करेगा आपका सिविल स्कोर वगैरह कि कितना है, क्या आप पे कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो, ये सब चीज़ें हैं, ठीक है। अब ये तो उनका हो गया ना जो कि सिटीज़ में है, ठीक है, जिनका सिविल स्कोर भी है। ऑब्वियसली आपका सिविल स्कोर तभी होगा जब आपकी ट्रांजैक्शंस होंगी या फिर आपने लोन्स वगैरह लिए होंगे, ठीक है, उस बेस पे। लेकिन रूरल एरियाज़ में ये जो फैसिलिटी होती है या फिर इस तरह से लोगों को नहीं पता होता है, तो वहाँ पर क्या होगा, वो उन लोगों के लिए स्पेशल स्कीम लॉन्च की गई है। इसमें सभी बैंकिंग जो होंगे, सभी बैंक जो होंगे वो इकट्ठे एक प्लेटफॉर्म पर आ, आएंगे, एक डिजिटल प्लेटफॉर्म होगा और उस बैंक, उस जो जो भी पर्सन होगा जिसको लोन चाहिए उसकी जो इन्फॉर्मेशन है वो सभी बैंक आपस में शेयर कर सकते हैं, ठीक है। और the purpose ये होगा शेयर करने का ताकि उस पर्सन को जो इजीली लोन है वो अवेल किया जा सके, ठीक है। तो यहाँ पे चीज़ याद रखने की क्या है, पहले तो आप याद रखेंगे कि यूएलआई के फुल फॉर्म क्या है, यूनिफाइड लेंडिंग इंटरफेस, ठीक है। और the second thing ये किसने लॉन्च किया है, तो आरबीआई ने लॉन्च किया है। एंड द थर्ड थिंग कि ये किसके लिए है, तो ये marginal section of the society या फिर rural areas of the India जो है, गांव के जो लोग हैं उनके लिए ये जो स्कीम है ये अनाउंस की गई है आरबीआई की तरफ से, ठीक है। इसके अंदर सिंपली क्या होगा कि जो पर्सन लोन लेना चाहता है उसका जो डाटा है वो शेयर किया जाएगा अलग अलग बैंकों के साथ, और जहां पर ताकि इजीली जो पर्सन है उसको लोन जो है फैसिलिटी अवेलेबल हो सके। ओके, सो नेक्स्ट हम मूव करते हैं अलग करंट अफेयर की तरफ। देखिए रिसेंटली आपने न्यूज़ के अंदर देखा होगा कि पावेल दुरोव, ये सीईओ है टेलीग्राम के, उनको अरेस्ट किया गया है पेरिस के अंदर, ठीक है। पहली चीज़ टेलीग्राम ऐप के बारे में जानते हैं। देखिए टेलीग्राम ऐप एक मैसेजिंग ऐप है और इसमें आप एक्चुअली जो किस तरह से टेलीग्राम अलग है हम इस बारे में भी बात करेंगे। टेलीग्राम जो है एक इस तरह की ऐप है जिसके अंदर आपकी मान लीजिए आप इंस्टाग्राम या व्हाट्सएप के थ्रू जो डाटा शेयर करते हैं तो उस केस में क्या होता है कि पहली बात तो रिस्ट्रिक्शन होती है कि जो फाइल जो फाइल है आप भेज रहे हैं उसका साइज़ का होता है कि इतने से ज़्यादा एमबी या जीबी जो भी है वो नहीं होना चाहिए। तो टेलीग्राम में उस चीज़ में थोड़ा सा अलग है क्योंकि टेलीग्राम के अंदर फाइल साइज़ जो है वो ज़्यादा आप बड़े साइज़ की भेज सकते हो। The second thing और जो सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट डिफरेंस है वो ये कि व्हाट्सएप और इंस्टाग्राम या फिर अदर फेसबुक जितनी भी ये दूसरी ऐप्स हैं, इनमें अगर कोई भी गवर्नमेंट डाटा जो है उस डाटा को शेयरिंग के लिए मांगते हैं तो व्हाट्सएप या फेसबुक जो है ये प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। टेलीग्राम के जो ये सीईओ है पावेल दुरोव, इनको अरेस्ट इसीलिए किया गया है क्योंकि फ्रांस के अंदर इन्वेस्टिगेशन चल रहा था, क्योंकि टेलीग्राम ऐप वहाँ पे भी चलती हैं। तो पावेल दुरोव जो है इनका खास बात क्या है कि टेलीग्राम ऐप के अंदर जो मेन चीज़ है वो ये है कि ये कस्टमर से रिलेटेड या फिर जो भी इसे यूज़ कर रहा है उसकी इन्फॉर्मेशन या उससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन शेयर नहीं करते हैं किसी भी गवर्नमेंट के साथ। तो उससे होता क्या है कि टेलीग्राम के अंदर कई बार कुछ कुछ ऐसी इलीगल एक्टिविटीज़ भी हो रही हैं, जैसे कि मान लीजिए कुछ इलीगल आपका सामान जो है या फिर वीडियोस जो हैं वो आपकी सेंड की जा रही हैं, कुछ ऐसी इलीगल एक्टिविटीज़ या फिर हो रही हैं, एक पर्सन जो है दूसरे पर्सन से चैट कर पा रहा है। अब गवर्नमेंट को अगर किसी चीज़ पे शक होगा तो वो ऑब्वियसली जो डेटा है उसकी डिमांड करेगी, बट टेलीग्राम ऐप जो है या फिर टेलीग्राम जो है वो डाटा प्रोवाइड नहीं करता है। तो उस केस में ये जो पावेल हैं इनको अरेस्ट किया गया। पावेल की खास बात एक और भी है कि इन्होंने, ये रशिया से रिलेटेड है, रशिया में ये पैदा हुए हैं। इन्होंने रशिया के अंदर ऑलरेडी एक ऐप बनाई थी जो के कनेक्ट करके ऐप थी, और उस टाइम पर रशियन गवर्नमेंट ने, काफ़ी पॉपुलर ऐप हुई थी वो रशिया के अंदर, रशियन गवर्नमेंट ने इनसे डाटा मांगा था उस ऐप के यूज़र्स का, तो इन्होंने मना कर दिया था और उसकी वजह से इनको रशिया छोड़कर भागना पड़ा था, बाहर आना पड़ा था। अब ये सेकंड टाइम होगा जब ये इनको कोई स्टेट गवर्नमेंट या फिर कोई गवर्नमेंट जो है इनसे डाटा की डिमांड कर रही है और उस केस में क्योंकि टेलीग्राम की पॉलिसीज़ ये नहीं है तो इनको अरेस्ट किया गया है। ओके, तो आप क्या याद रखेंगे, पहले इनका नाम याद रखेंगे, सीईओ हैं ये किसके, टेलीग्राम ऐप के हैं, और कहाँ पर इनको अरेस्ट किया गया, उनसी कंट्री है जो इनके खिलाफ केस चला रही है, तो फ्रांस आ जाएगा, पेरिस के अंदर इनको अरेस्ट किया गया था। और क्यों अरेस्ट किया गया था, क्योंकि टेलीग्राम ऐप जो है वो अपने यूज़र्स का जो डाटा है वो गवर्नमेंट के साथ शेयर नहीं करती हैं। और ये सुनने में थोड़ा सा अजीब लगता है कि ऑब्वियसली क्यों गवर्नमेंट के साथ शेयर करेंगे, बट होता ये है कि कई बार इन ऐप्स के ऊपर इलीगल एक्टिविटीज़ जो होती हैं वो परफॉर्म हो रही होती है, जो गवर्नमेंट के लिए उस कंट्री के नेशन के इंटरेस्ट के खिलाफ होती हैं। तो उस केस में भी ये डाटा जो है वो शेयर नहीं करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा बड़ा नुकसान हो सकता है, इसलिए इनको अरेस्ट किया गया है। नेक्स्ट चीज़ पे बात करते हैं। नेक्स्ट है हमारा Australia record historic winter temperature of 41.6 degree Celsius. अब देखिए इसके अंदर समझने वाली बात क्या है, ऑस्ट्रेलिया के बारे में बात हो रही है और हिस्टोरिक विंटर टेम्परेचर का मतलब क्या है कि ऑस्ट्रेलिया के अंदर कुछ जगहें ऐसी थी इस बार जहां पर जो इवन विंटर्स थी, मतलब सर्दियों का टाइम पीरियड था, फिर भी जो टेम्परेचर था वो 41.6 डिग्री सेल्सियस तक रिकॉर्ड किया गया है। अब इसमें समझने वाली बात क्या है, देखिए मैं आपको एक और चीज़ बताता हूँ। कनाडा के अंदर आपका एक जो हीट डोम वाला कंसेप्ट था वो हमें देखने को मिला था, चार पाँच साल पहले की बात है। हुआ ये कि जब भी हम कनाडा के बारे में बात करते हैं तो हमारे दिमाग में सिर्फ एक यही चीज़ आती है कि कनाडा मतलब कि बर्फ़, ठंडा, ठीक है, तो ऐसा एरिया होगा। तो सही बात है क्योंकि वो आपका लगभग आपका टेम्परेट रीजन में पड़ता है कनाडा, तो वहाँ पे जो सर्दियाँ होती हैं वो स्ट्रॉन्ग होती हैं, सिवियर होती हैं, मतलब बर्फबारी होती है। इवन गर्मियों के अंदर भी बहुत ज़्यादा टेम्परेचर नहीं होता है जनरली।
बट हुआ क्या था, हीट डोम एक ऐसा कंसेप्ट है जिसके अंदर क्या था कि even in the period of winters जो टेम्परेचर था कनाडा के कुछ स्टेट्स का, वहाँ पर फिफ्टी डिग्री सेल्सियस के अराउंड था। विंटर्स की हम बात कर रहे हैं, और कॉन्स्टेंटली फिफ्टी और फोर्टी फाइव फिफ्टी के बीच में ये टेम्परेचर रहा था आ, कई हफ्तों के लिए। तो वो जो कंसेप्ट था उसको हीट डोम कहा जाता है। ये कंसेप्ट हम ज्योग्राफी के अंदर पढ़ते हैं। खैर मेरा पॉइंट सिर्फ यहाँ पे इतना सा इतना सा था कि कनाडा के अंदर भी ये फिनोमेना देखने को मिला था और सेम चीज़ अब यहाँ पे कुछ इस तरह से ऑस्ट्रेलिया के अंदर देखने को मिल रही है। ऑस्ट्रेलिया हमारा, आप अगर ये वर्ल्ड मैप देखेंगे तो आप क्या नोटिस करेंगे कि यहाँ पर आपकी इक्वेटर लाइन जा रही है, ठीक है। तो इससे ऊपर का जितना भी हिस्सा है वो सारा नॉर्थ कहलाता है, ठीक है, और इससे नीचे का जितना भी हिस्सा है वो सारा आपका साउथ कहलाता है। तो ऑस्ट्रेलिया सदर्न हेमिस्फीयर में पड़ता है, पहली चीज़ तो ये। और द सेकंड थिंग इज कि जब नदर्न हेमिस्फीयर में गर्मियाँ होती हैं, मतलब जैसे हमारे इंडिया की मैं बात करूँ तो यहाँ पे इंडिया है आपका, ठीक है, यहाँ पे इंडिया है, तो नदर्न हेमिस्फीयर में जब गर्मियाँ होती हैं तो सदर्न हेमिस्फीयर में सर्दियाँ होती हैं, क्योंकि ये अपोजिट है, ठीक है, ये अलग रीज़न है, अर्थ के टिल्ट होने की वजह से ऐसा होता है, ठीक है। बट खैर आप इतना याद रखेंगे कि नदर्न हेमिस्फीयर में गर्मी है तो सदर्न में सर्दी होनी चाहिए, ठीक है, अपोजिट होगा। और जब सदर्न हेमिस्फीयर में आपकी गर्मी होएगी तब नदर्न हेमिस्फीयर में सर्दी होएगी। इट मीन्स कि ये आपका जो जून जुलाई वाला पीरियड था, अभी की जो हम बात करें जून जुलाई अगस्त वाला जो पीरियड है, इसमें क्या है, ऑस्ट्रेलिया के अंदर विंटर्स चल रही थी, ठीक है। अब खास बात क्या है कि ऑस्ट्रेलिया में विंटर्स चल रही थी, लेकिन उस केस में भी क्या है, ऑस्ट्रेलिया के अंदर कुछ जो सिटीज़ हैं वहाँ पे टेम्परेचर रिकॉर्ड किया गया 41.6 डिग्री सेल्सियस तक, ठीक है। अब सर्दियों के अंदर इतना टेम्परेचर होना एक बहुत ही डिफरेंट, एक बहुत ही अलग चीज़ हो जाती है। हमें इवन इंडिया के अंदर अगर हम बात करें तो हमारे जहाँ पे जब विंटर्स आएंगी तो रेयरली ही कोई जगह होगी जहाँ पर इतना टेम्परेचर होगा, ठीक है। ऑब्वियसली राजस्थान के अंदर आपका दिन के टाइम पे इतना टेम्परेचर रीच कर सकता है, बट जनरली अगर बात करें तो टेम्परेचर कम रहता है, थर्टी थर्टी फाइव के अराउंड टेम्परेचर देखने को मिलता है, highest temperature in the winters भी, ठीक है। सो ऑस्ट्रेलिया के अंदर अगर ये टेम्परेचर है तो ये क्यों है विंटर्स के अंदर, इसके पीछे कई सारे रीजंस हैं। सबसे पहला तो इंडियन ओशन जो है उसका हीटअप होना, ठीक है। द सेकंड थिंग, हम ग्लोबल वार्मिंग जो होती है उसकी वजह से ये सब जो चीज़ें देखने को मिल रही हैं। El Nino and La Nina concept है जो कि आपका यहाँ पैसिफिक ओशन में होता है near the coast of South America. तो ये दो तीन कंसेप्ट हैं, उनकी वजह से क्या होता है, ग्लोबल सर्कुलेशन जो है विंड्स का उस पर इफेक्ट पड़ता है, ठीक है। और ग्लोबल सर्कुलेशन जो विंड्स का है उस पर इफेक्ट पड़ेगा, मतलब कि देखिए आप एक चीज़ याद रखेंगे हमेशा कि ऑस्ट्रेलिया में जो टेम्परेचर इन्फ्लुएंस हो रहा है दैट डजेंट मीन कि वहाँ की जो हवाएं हैं या फिर वहाँ का जो ओशन है सिर्फ उसी से वो इन्फ्लुएंस हो रहा है। इंडियन ओशन जो है उसका भी इम्पैक्ट रहता है, यहाँ पर आपका जो अटलांटिक है उसका भी इम्पैक्ट रहता है, पैसिफिक का भी इम्पैक्ट रहता है, क्योंकि हमारा पूरा वर्ल्ड आपस में कनेक्टेड है, सी के थ्रू भी, मतलब ओशन वाटर के थ्रू भी, और जो एटमॉस्फेयर है उसके थ्रू भी। तो डिफरेंट रीजन है, अलग अलग रीजन्स है जिनकी वजह से ऑस्ट्रेलिया में जो टेम्परेचर है रिकॉर्ड किया गया है हाईएस्ट। बट आप ये चीज़ याद रखेंगे कि जो जगह है वो आप याद रखेंगे, ठीक है, sorry, Australia recently recorded its hottest winter temperature ever reach 41.6 degree Celsius at Yampi Sound. ठीक है, ये आप नाम याद रखेंगे, एसोसिएटेड विद दी ऑस्ट्रेलिया। कितना टेम्परेचर है, 41 डिग्री सेल्सियस के अराउंड ये रिकॉर्ड किया गया है। और ये करंट अफेयर में इसलिए क्योंकि ये विंटर्स के अंदर है, तो बहुत बड़ी चीज़ है। ओके, सो, uh, पिछली बार भी टेम्परेचर नियर बाय इतना ही था, लेकिन पिछली बार थोड़ा कम था। ठीक है, 41.2 डिग्री सेल्सियस था, इस बार 41.6 डिग्री सेल्सियस के अराउंड ये टेम्परेचर पहुंचा है। तो ये हाईएस्ट है हिस्ट्री में आज तक जो रिकॉर्ड किया गया है। एंड द रीज़न इज कि ग्लोबल वार्मिंग और अलग अलग जो फैक्टर्स हैं उनकी वजह से ये होते हैं। ओके, तो मेरे ख्याल से यहाँ तक आप चीज़ें समझ गए होंगे। आ, कोई भी डाउट है तो आप पूछ सकते हैं। अगेन दिस इज़, यहाँ पे हमारा जो Whatsapp Group है एक एसएससी के लिए, तो आपका एग्जाम नज़दीक आ रहा है तो आप इस ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। इसका जो डिस्क्रिप्शन के अंदर है आपको लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। और सेकंड चीज़, ये हमारा कोर्स है फोर ट्रिपल नाइन के अंदर आप देख सकते हैं। इसके अंदर आपको video lectures, PDF, test series, current affairs, ये सब कुछ अवेलेबल होगा। तो मेरे ख्याल से यहाँ पर आपको चीज़ें क्लियर हो गई होगी। इसके अलावा अगर बात करें तो अगर आप किसी भी एग्जाम की अदर प्रिपरेशन कर रहे हैं या फिर एसएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो हमारी वेबसाइट है जो कि abhipedia dot abhimanu dot com के नाम से है। यहाँ पर आप ऊपर देखेंगे तो यहाँ पे चूज एग्जाम का ऑप्शन है। ठीक है, इसमें जब चूज एग्जाम में मान लीजिए आप एसएससी की बात कर रहे हैं तो एसएससी में अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको C G L exam, C H S exam, C H S L, ये सभी एग्जाम दिख जाएंगे। इसमें आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे नीचे जाकर आपको क्या होगा, देखिए यहाँ पे तीन चार चीज़ें हैं। एक तो आप एक ऑल इंक्लूसिव सब्सक्रिप्शन भी बाय कर सकते हैं, आप वीडियो कोर्सेज भी ओनली बाय कर सकते हैं, टेस्ट कोर्सेज बाय कर सकते हैं, या फिर आप छोटे कोर्सेज जो हैं उनको बाय कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए जैसे आप यहाँ पर देखिएगा कि ये हमारे छोटे-छोटे कोर्सेज हैं जो कि अलग-अलग सब्जेक्ट के हैं। मान लीजिए आपको हिस्ट्री की रिक्वायरमेंट है तो आप हिस्ट्री का कोर्स बाय कर सकते हैं, ज्योग्राफी की रिक्वायरमेंट है तो ज्योग्राफी का बाय कर सकते हैं, और इसी तरह से इंडियन पॉलिटी और अलग-अलग चीज़ें हैं। ठीक है, तो अगर किसी भी तरह का कोई डाउट है किसी भी टॉपिक को लेकर या फिर कोर्सेज को लेकर तो आप कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हैं। चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि हम इसी तरह से करंट अफेयर की जो और आगे सीरीज जो है, लेक्चर्स जो है वो लेके आते रहेंगे। तो आज के लेक्चर में फिलहाल इतना ही है। नेक्स्ट टाइम मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।